नमस्कार दोस्तों, pooja jyotish karyalay में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आपके सामने में जो शादी का उपाय रखने वाला हूं वो ब्रह्मास्त्र माना जाएगा, अद्भुत उपाय माना जाएगा। अगर आपके लड़का हो या लड़की हो, उसकी शादी में दिक्कतें आ रही है, परेशानी आ रही है, तो ये उपाय आप करके देखें। और ये उपाय श्रावण मास में आपको करना है। पूर्ण उपाय आप सुनिए और उसका चमत्कार देखें, क्योंकि दोस्तों जो उपाय मैं देने वाला हूं ये श्रावण मास में ये बहुत ही अच्छा संयोग बन रहा है, इसलिए ये उपाय करने से इसका परिणाम आपको बहुत ही उत्तम प्राप्त होगा। दोस्तों, ये उपाय आपको कब करना है? ये उपाय आपको 4 जुलाई से कर सकते हैं, लेकिन कई प्रदेशों में जो श्रावण मास की शुरुआत है वो 17 जुलाई से आरंभ होगा, 18 जुलाई से दोस्तों माफ करना, तो कई प्रदेशों में 4 जुलाई से आरंभ होगा। ये दो श्रावण मास है, एक अधिक मास जिसको पुरुषोत्तम मास भी कहा जाता है और एक श्रावण मास। ये बहुत ही अच्छा संयोग प्राप्त होगा। ये 58 दिनों का ये श्रावण मास रहेगा और ये उपाय आपको शुरुआत करनी है पहले मंगलवार से। अगर ये पहले मंगलवार से आरंभ न कर सके तो ये दूसरे मंगलवार से आपको आरंभ करना है, लेकिन आप पूरा प्रयास कीजिए, क्योंकि दोस्तों पहले मंगलवार को मां गौरी का व्रत का आरंभ रहता है। लेकिन आपको देखना है, मैं प्रदेशों की इसलिए बात कर रहा हूं कि गुजरात में और अन्य प्रदेशों में जो श्रावण मास लग रहा है वो बृहस्पतिवार माने गुरुवार से आरंभ हो रहा है। तो आपको ये उपाय जो करना है, पहला मंगलवार आ रहा है उस दिन से आरंभ करना है। दोस्तों, ये अद्भुत संयोग हो रहा है। ये पहला 19 साल के बाद ऐसा संयोग बन रहा है जिसमें ये सावन मास में 8 मंगलवार आएंगे, क्योंकि 2 मास है, 58 दिन का यह श्रावण मास रहेगा। बहुत ही उत्तम है। अब आपको आरंभ कैसे करना है ये पूरा वीडियो सुनिए। कई बार बहुत से लोगों का हमें पूरा वीडियो नहीं सुनते, कमेंट्स बॉक्स में अपना ये प्रश्न रख देते हैं या कॉल करते हैं, पंडित जी ये हमको मालूम नहीं हुआ, तो पूरा वीडियो सुनिए फिर उपाय की शुरुआत कीजिए। और इसमें किसी प्रकार का कोई खर्चा भी नहीं है, लेकिन बड़े भाव से, श्रद्धा से, विश्वास के साथ करेंगे तभी परिणाम मिलेगा ना। कुछ करने से कुछ प्राप्त रहता है।
इसलिए ये वीडियो पूरा सुनिए और एक बार करके देखिए। आपने बहुत से उपाय कर चुके होंगे, तो ये उपाय करने से आपका साथ साथ ये उपाय लड़का या लड़की न कर सके तो इसके माता पिता भी कर पाएंगे, उसका भी परिणाम उत्तम मिल सकता है। आपको ये उपाय कैसे करना है पूरा सुनिए। दोस्तों, ये उपाय के दिन मंगलवार के दिन आपको शंकर भगवान के मंदिर जाना है, पंचामृत साथ में ले जाना है, साथ ही एक कलश में आपको जल ले जाना है और शंकर भगवान के मंदिर जाके साथ में आप पूजा की सारी सामग्री ले जा सकते हैं दोस्तों। लेकिन उनसे पूर्व आप रात काल में उठ जाएंगे तो आपका नित्य जो क्रम है, पूजा का क्रम है, वो आपको जरूर परिपूर्ण करके ही आपको मंदिर जाना है। और ये उपाय के समय आपको अपने घर में गाय के घी का एक दीप प्रज्वलित जरूर करना है और फिर आपको मंदिर जाना है। मंदिर जाके सबसे पहले जिस भी मंदिर शंकर भगवान के जिस भी मंदिर जा रहे हैं वहां सारे देवताओं की पूजा कीजिए। भगवान गणपति भगवान की पूजा कीजिए, हनुमान जी महाराज की पूजा कीजिए, नंदीश्वर की पूजा कीजिए, जिसको हम अनंत भगवान भी कहते हैं, वीरभद्र की सारे देवताओं की आपको पूजा करनी, सबको आपको टीका लगाना है। अगर वहां मंदिर में टीका न लगाना दे तो आपको पुष्प अर्पित करना है, सबको प्रणाम करना है। साथ ही आप पंचामृत साथ में ले गए हैं, सबसे पहले आप शंकर भगवान की पूजा करनी है। साथ ही दोस्तों आपको साथ में एक सुपारी जरूर ले जानी है, साथ ही एक श्रीफल आपको साथ में ले जाना है। दो वस्तु आपको जरूर साथ में ले जानी है। क्या करना है पूरा आपको कहूंगा, लेकिन उनसे पूर्व मेरी एक छोटी सी गुजारिश है। जो मेरे नए दोस्त ये मेरा चैनल देख रहे हैं, दोस्तों अगर इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया एक बार जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही ये वीडियो अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, बेल बटन जरूर दबाइए, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही उपाय जो शास्त्र में लिखे गए हैं, अनुभव सिद्ध बात है, वो सारे उपाय आपके सामने मैं रखता हूं। और उपाय के माध्यम से बहुत से लोगों के शादी का प्रस्ताव आया है और स्वीकार भी किया गया है दोस्तों। लेकिन ये उपाय भाव से करना चाहिए। अब आपने सारी पूजा शंकर भगवान के जो भी मंदिर के देवता हो उसकी सारी पूजा कर ली है, अब आपको शंकर भगवान की पूजा भी करनी है।
शंकर भगवान के ऊपर आपको सबसे पहले जल का अभिषेक करना है, पंचामृत से आपको अभिषेक करना है। साथ ही जो सुपारी ले गए हैं उस सुपारी में दोस्तों याद रखिए, छोटी छोटी बातें भी आपको याद रखनी है। जो हम पूजा की थाली बनाते हैं उसमें पुष्प होने चाहिए, चावल होने चाहिए। और ये उपाय कोई लड़की कर रही है तो आपको साथ में पीला चंदन ले जाना है। कोई लड़का कर रहा है तो आपको सफेद चंदन आता है, वो साथ में ले जाना है। अब आपको क्या करना है, भगवान शंकर भगवान के ऊपर चंदन का आपको पूरा शंकर भगवान को जो मूर्ति है, लिंग है, उसके सारे आपको चंदन से लेप कर देना है। और वहां जो सुपारी आपके पास है वो सुपारी के ऊपर भी आपको चंदन से टीका लगा देना है। वो सुपारी है वो आप जो जल अभिषेक करते हैं और जल का जो विशेष द्रव्य है जो बाहर निकलता है वहां भगवान के पास आपको रख देना है। और जो श्रीफल ले गए हैं वो भी आपको मां गौरी के जो मां उमा कही गई है वो उसके समीप में उसके चरणों में आपको रख देना है। अब आपको क्या करना है, तो आपने पूरी पूजा पूर्ण कर ली, पंचामृत से भगवान को नहला दिया, शुद्ध जल से नहला दिया। अब मैं आपको छोटा सा एक श्लोक दे रहा हूं, अगर वहां जगह है तो वहां बैठ के आपको इस मंत्र की एक माला करनी है। साथ ही अगर वहां जगह नहीं है तो मंदिर आप बाहर निकल के भी स्थान में बैठ के एक माला आप जरूर कीजिए। अगर वहां भी कोई जगह नहीं है तो आपने घर आके भगवान के आपको वहां घर आके पूर्व दिशा में बैठ के इस मंत्र की एक माला आपको जरूर करनी है। आपको जो मैं छोटा सा श्लोक है, ओम गौरी शंकराभ्याम नमः, ओम गौरी शंकराभ्याम नमः। अब बात सुनिए, एक माला आपने परिपूर्ण कर ली, ये पहले मंगलवार की पूजा पूर्ण हो गई। अब दूसरे मंगलवार जो भी तारीख डेट आ रही है उस दिन आपको जाना है इसी क्रम से अनुसार। लेकिन इस बार आपको क्या करना है, आपको दूसरी बार आप जाइए तब आपको दो सुपारी साथ में ले जानी है और दूसरी बार आपको दो माला करनी है।
दोस्तों, मंदिर पे है सुपारी और श्रीफल रख के आना है, वापस नहीं ले आना है, वहां रख देना है। दूसरी बार आप जाए तब 2 सुपारी रखिए, 2 माला कीजिए, ना श्रीफल एक ही बार ले जाना है। तीसरी बार जाइए, 3 सुपारी ले जाइए और 3 माला करें। ऐसे आपको क्रम को आगे बढ़ाते जाना है। लास्ट दिन जो आएगा मंगलवार, उस दिन आपको 8 माला करनी है, 8 सुपारी भगवान को अर्पित कर देनी है। मुझे लग रहा है बड़े भाव से, श्रद्धा से सरल उपाय है। सरल उपाय इसलिए हम देते हैं कि कोई भी जातक ये उपाय कर सके। दोस्तों, मुझे लग रहा है ये 2 श्रावण मास का जो उपाय मैंने आपके सामने रखा है, 2 मास में उनसे पूर्व भी मुझे विश्वास है, उनसे पूर्व भी जो आपकी शादी में दिक्कतें आ रही थी, परेशानी आ रही थी, जो आप जीवन साथी शोध रहे थे, वो आपको जरूर मिल सकता है। साथ ही माता पिता कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले पूजा करने से पूर्व आपको संकल्प लेना है। आप संकल्प क्या लेना है? मेरा बेटा है, मेरी बेटी है, उसकी शादी भगवान आपकी कृपा से जल्दी शीघ्रता से हो जाए। और यही क्रम मैं इसलिए ये जप कर रही हूं या कर रहा हूं, पिता करे या मां करे, दोनों में से कोई भी करे, तो आपको साथ साथ किसी भी मंगलवार आपको छूटना नहीं चाहिए। जो कर रहा है उसको ये उपाय परिपूर्ण करना ही है। और जिस मंदिर आप जाए उसी मंदिर आपको जाना है। साथ ही नियम है, जिस समय अभिषेक करे उसी समय आपको अभिषेक करना है। 3 बात आपको यहां बहुत ध्यान से रखनी है। पहली बार आपने जो अभिषेक किया है, माला की है, उसी समय ये पूरा करना है। जो व्यक्ति ने किया उसी व्यक्ति को परिपूर्ण करना है। दोस्तों, मुझे लग रहा है आपकी मनोकामना जरूर शंकर भगवान परिपूर्ण करेंगे, क्योंकि दोस्तों मां गौरी ने जो व्रत किया था और उसी पूर्ण श्रद्धा से और भगवान प्राप्त हुए। आप भगवान की प्रार्थना करेंगे, आपकी भी मनोकामना जरूर भगवान पूर्ण करेंगे। दोस्तों, YouTube के माध्यम से फिर हमारी मुलाकात होगी। जय श्री कृष्ण, महादेव हर।